अस्सलामुअलैकुम। वीडियो को आखिर तक ज़रूर देखें, बहुत ही कमाल के totkay हैं। अगर टांगे पेट के साथ चिमटा कर करना आ, चिमटाना आपकी आदत है तो आप बचपन से ही खौफ और अदम तवज्जो का शिकार रहे हैं। अगर आप चलते हुए पीछे मुड़कर देखने के आदी हैं तो आप घर से मिलने वाले एतमाद की कमी का शिकार रहे हैं। जो बच्चे जल्दी बोलना शुरू कर देते हैं, इनकी ईजादात बहुत मज़बूत होती है। जिन लोगों की सूंघने की हिस्स बहुत अच्छी और तेज़ होती है, इनका दिमाग भी बहुत तेज़ होता है। आंखें बंद करके याद करने से भूली हुई चीज़ें याद आ जाती हैं। अंडे और केले एक साथ खाने की आदत जिस्म के लिए नहायत ही नुकसानदेह हो सकती है। बदहज़मी और भारीपन से बचने के लिए खाने के बाद थोड़ा सा गुड़ बतौर स्वीट डिश के तौर पर ज़रूर खाएं। दांतों में खून आने से रोकने के लिए एक लीमू का रस, एक प्याली नीम गर्म पानी और आधा चम्मच नमक एक चम्मच मिलाकर सुबह शाम गरारे करें। चेहरे का मेकअप उतारने के लिए किसी भी क्रीम या ब्लीच या मिल्क की बजाय अगर आप कच्चा दूध इस्तेमाल किया जाए तो इससे चेहरे का सारा मैल भी निकल जाएगा और जिल्द भी बहुत नरम मुलायम हो जाएगी। कपड़ों पर अगर चाय का चाय गिर जाए तो बदन में ताकत बढ़ा देने वाले totkay. खाना खाने से पहले पानी पीना। नंबर दो, गोश्त खाने से पहले नमक चखना। नंबर तीन, खुश्क रोटी के टुकड़े पानी के साथ खाना। नंबर चार, सुबह सवेरे उठते ही शहद को चाट लेना। नंबर पाँच, रोटी खाने के बाद चलना। नंबर छः, घास पर नंगे पाँव चलना। नंबर सात, खाली पेट नहा लेना। नंबर आठ, खाने के बाद पानी ना पीना। बटेर का गोश्त खाने से कमर दर्द से निजात मिल जाती है। अगर पेट की कोई भी ख़राबी हो तो अपने घर में मसूर की दाल का ज़्यादा से ज़्यादा इस्तेमाल करें। बदन में ताकत लाने वाले तीन खुश्क फल। नंबर एक अनानास, नंबर दो खुबानी, नंबर तीन किशमिश। अगर थोड़े से काम से थकन हो जाती है तो किशमिश का इस्तेमाल करें।
छः चीज़ें इंसान को बहुत ज़्यादा ताकत देती हैं।
छः चीज़ें इन।
गाजर को खाना, स्ट्रॉबेरी को खाना, नंबर तीन दही को खाना, नंबर चार लहसुन का इस्तेमाल करना, नंबर पाँच चिकन सूप पीना। पांच आदतें इंसान को जल्दी बूढ़ा कर देती हैं। नंबर एक ज़्यादा मीठा खाना, नंबर दो नींद का पूरा ना होना, नंबर तीन वर्जिश ना करना, नंबर चार आंखों का ख्याल ना रखना, नंबर पाँच स्क्रीन का अगर ज़्यादा इस्तेमाल करना। अगर आप स्मार्ट रहना चाहते हैं तो खुराक में चावल और रोटी की मिकदार कम करके फल की मिकदार बढ़ा दें। मोबाइल फ़ोन की स्क्रीन पर बनने वाले निशानात को मिटाने के लिए थोड़ी सी टूथपेस्ट लगा लें और किसी नरम कपड़े की मदद से इसको अच्छे से साफ़ कर लें। दांत अगर हिल रहा हो तो दांत काली मिर्च और बर्फ़ का टुकड़ा कुछ देर के लिए दांत के ऊपर रख दें, दांत मज़बूत हो जाएंगे। उबले हुए आलू के साथ दो इलायची के दो इलायची खाने से अस्सी साल तक पेट बाहर नहीं आएगा। चेहरे के बदनुमा तिल मिटाने के लिए पुदीने का रस चेहरे पर लगाएं। रात का खाना ना खाना जल्द बुढ़ापा लाता है। जो औरतें काले हाथ पाँव की वजह से सख्त परेशान हैं तो हफ्ते में कम अज़ कम एक मरतबा लीमू का अच्छी तरह मसाज करें। इस तरह इनके हाथ पाँव बहुत ही ज़्यादा खूबसूरत हो जाएंगे। अगर खाना पकाते वक्त इसमें थोड़ा सा सफ़ेद ज़ीरा, दालचीनी, लौंग डाल दिया जाए तो घर में नागवार महक नहीं आएगी और गोश्त भी बहुत मज़ेदार पकेगा। लीमू के छिलके के ऊपर थोड़ी सी चीनी डालकर अगर इन्हें होंठों पर लगाया जाए तो होंठ के ऊपर से कालापन जो है वो ख़त्म हो जाता है। अगर आप सोने से पहले शहद खा लें तो आपको अच्छी नींद आएगी। प्याज कूट कर सूंघने से सर का दर्द ख़त्म हो जाता है। चाय पीने से गैस की प्रॉब्लम बढ़ जाती है। अगर आप बैठे बैठे बिला वजह हाथ पाँव हिलाते हैं तो आप ज़हनी दबाव का शिकार हैं। उम्मीद करती हूँ कि आज की छोटी सी वीडियो आपको पसंद आई होगी। अगर पसंद आई है चैनल को लाइक शेयर सब्सक्राइब कर दें। दुआ दीजिए, दुआ लीजिए। खुदा।